। थें आलू फ्रेंग मैंने दूआ सबह सबढ माने देखी तैंकнет, यञा ही थेस्ट करें कि मुटेल से असकरानी होग इसि लिए, इस भूके नहीं कि ररके ठीपियो करें, उनको भी बूंजने के रख और आलू आलू भी आजकल नए आ रहे हैं तो उनको भी धो बॉस करने के बाद फिर उने छीला और फिर मैंने सामान लिया सामान में मैंने ली है प्याज प्याज हरी मिर्ची और दो टमाटर पांच हरी मिर्ची दो प्याज दो टमाटर सारा सामान को काट लिया है काटने के बाद ये देखी सारा सामर काटन के रख दिया अब चलते हैं पोहा बनाने के लिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना सेयर करना सब्सक्राइब करना चैनल को फिर यहां पर मैंने कड़ा ही रख दी गैस पर इसमें मैंने डा दानों को अच्छे से भूजना है भूजने के बाद उसके चुकल को निकाल ले रहा है यह देखी मेरे दाने भूज चुके हैं अब चलते हैं पवा बनाना शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने कड़ाई में ओल डाला आप अपने इसाब से डाल लीजिए जितना आपको डालन है मैंने ओल डाला और डालने के बाद देख मेरे हरी मिर्ची भूज गई मैंने प्याज डाली इसमें प्याज भूजने के बाद मैंने दाने डाल दिये दाने डल गए मैंने आलू भी डाल दिये इसमें आलू भी अच्छे से भूजने के बाद टमाटा डाल दिये टमाटा करें सारा सामन मिक्स होने का आप पकंग जा आए क skill आप अलमा को सब्सक्राइब करना है अगर वीडियो अच्छी लगए तो चेनल को सब्सक्राइब कर पह नहीं इने हल्दी आप पालर डालने के बाद रेड मिर्ची डालना है, आप अपने इस साब से डालने हो जितना आपको डालना है, यह देखिए, मेरे यहां तो खूब सारी मिर्चीया खपती है, हारी लाल जैसी भी हो, सारी मिर्चीया खपती है, मैंने मिर्ची डाल चुकी हूँ, उसके बाद डालना है नमक, नमक डालने के बाद अच्छे स्मिक्स ना यहां पर में पोहा डाल लाई हूँ पोहा को अच्छे से डाल के मिलाना यह देखिए मैं मिला चुकी हूँ पोहा मेरे बनके रेडी है मैं नीवू भी डाला था नीवू इसमें एटकल ना भूल गई फिर हरी पत्ती रखी थी धनिया की भो भी डाल दिये और मेरे पुवा बनके रेक दम यमी यमी तैयार तो आजाइए आप भी खाली जिए यह देखिए मैं आप लोग